नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती। इन दिनों बिहार में भ्रष्ट अधिकारियों पर सरकार का डंडा लगातार चल रहा है। बड़ी खबर निकल कर आ रही है मुजफ्फरपुर से, जहां पर Saharsa के जे/ल सुपरिटेंडेंट के पर्सनल आवास पर छापेमारी चल रही है। इसके अलावे Saharsa में उनके सरकारी आवास पर भी रेड चल रही है। स्पेशल विजिलेंस यूनिट यानी कि SVU की तरफ से ये कार्रवाई की जा रही है। तस्वीरें देखिए कि घर और मकान कितना आलीशान और कितना शानदार बना हुआ है। Saharsa के जे/ल सुपरिटेंडेंट है और उनके आवास पर छापेमारी चल रही है। सुरेश चौधरी के ठिकानों पर छापेमारी चल रही है। ये जो मामला है वो आय से अधिक संपत्ति का मामला है। विजिलेंस की छापेमारी अभी भी जारी है। जेल अधीक्षक पर एक करोड़ से भी अधिक आय से अधिक संपत्ति का मामला लगा हुआ है। विशेष निगरानी इकाई के द्वारा Saharsa के जे/ल सुपरिटेंडेंट सुरेश चौधरी के Saharsa के सरकारी आवास और मुजफ्फरपुर के निजी आवास पर छापेमारी की जा रही है। इसके साथ साथ कार्यालय में भी छापेमारी जारी है। विशेष निगरानी इकाई के एडीजी नैयर हसनैन खान द्वारा मिली जानकारी के अनुसार इनके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज कर न्यायालय से अनुमति प्राप्त करने के बाद आज इनके ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। विशेष निगरानी इकाई द्वारा प्राप्त जानकारी के अनुसार अब तक इनके ठिकानों से कुछ कागजात बरामद हुए हैं, जिसका आंकलन किया जा रहा है। उम्मीद जताई जा रही है कि रेड कंप्लीट होने के बाद ही स्पष्ट रूप से कहा जा सकता है कि आखिरकार कहां से कितना कुछ बरामद हुआ है। फिलहाल मुजफ्फरपुर में इनका जो निजी आवास है वहां पर ताबड़तोड़ छापेमारी तो चल ही रही है। इसके अलावे Saharsa के सरकारी आवास पर भी छापेमारी चल रही है। मुजफ्फरपुर के ब्रह्मपुरा गली नंबर पाँच कृष्णा टोली वार्ड नंबर दो में इनका घर है। जे/ल सुपरिटेंडेंट सुरेश चौधरी है, इनके आवास पर छापेमारी चल रही है। आप देख पा रहे होंगे तस्वीरों में कि घर कितना आलीशान है, कितना शानदार है और इन पर जो है आय से अधिक संपत्ति होने का मामला दर्ज किया गया है। इन पर यह आरोप लगा है कि इन्होंने अपने पद पर रहते हुए पद का दुरुपयोग किया है, पैसों की उगाही करने के लिए और काली कमाई करने के लिए एक करोड़ उनसठ लाख सात हजार नौ सौ बेरासी रुपए इनके पास आय से अधिक जो है वो फिलहाल आकी जा रही है। लेकिन कहा जा रहा है कि अभी छापेमारी जारी है, अंदर से बहुत सारे कागजात मिले हैं। ये कागजात जमीन जायदाद, फ्लैट और अलग-अलग चीज़ों से जुड़े हुए हो सकते हैं, लेकिन जब तक पूरी जो छापेमारी है वो पूरी नहीं हो जाती तब तक ये पता नहीं चल पाएगा कि आखिरकार इनके पास और कितनी संपत्ति है, कहां-कहां इन्होंने क्या-क्या जमा करके रखा हुआ है। Saharsa के जे/ल सुपरिटेंडेंट के घर पर छापेमारी चल रही है, मुजफ्फरपुर के निजी आवास पर और इसके अलावे सरकारी आवास पर भी Saharsa में छापेमारी चल रही है। देखना होगा कि इनके आवासों से क्या-क्या बरामद होता है और कितनी संपत्ति इनके पास अवैध प्राप्त होती है। Live Cities के साथ आप बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।